स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा, मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश, और आज हम बात करने जा रहे हैं उद्योगपति गौतम अडानी के मुद्दे पर। जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को घेरा जा रहा है, जिस तरह से प्रधानमंत्री रक्षात्मक मुद्रा में हैं और उनसे उपजते मुद्दे। सबसे पहले मैं आपको बतलाने वाला हूँ कि दरअसल राहुल गांधी ने अपने भाषण के जरिए किन मुद्दों को उठाया। एक एक करके आपके स्क्रीन पर। एलआईसी पर छत्तीस हजार करोड़ के निवेश का दबाव डाला गया, क्या उसकी एवज में अडानी ने बीजेपी को चंदा दिया? अडानी को हर क्षेत्र में प्राथमिकता क्यों? दुनिया के 609वें सबसे धनी इंसान थे, दूसरे पर कैसे पहुँच गए? क्या इसमें बीजेपी की कृपा है? तीसरा, हिंडनबर्ग रिपोर्ट में गौतम अडानी के भाई पर फर्जी शेल कंपनियों के जरिए कारोबार का आरोप, जाँच क्यों नहीं? इसके बाद क्या जीवीके ग्रुप से एजेंसीज के दबाव के चलते मुंबई हवाई अड्डे का जिम्मा जबरन लिया गया? बगैर तजुर्बे के एयरपोर्ट्स और रक्षा क्षेत्र में अडानी का प्रवेश कैसे? और प्रधानमंत्री मोदी अडानी का नाम लेने से क्यों कतराते हैं? और आज हमने शो को तीन हिस्सों में बांट दिया है, राहुल गांधी और अडानी, मोदी और अडानी, मीडिया और अडानी। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे राहुल गांधी और अडानी। क्या ये Congress के लिए ये पूरा मुद्दा संजीवनी के तौर पर सामने उभर कर आ रहा है? क्या इस मुद्दे का पंच? शुरुआत करेंगे भाषा से।
अभिसार, मेरा साफ मानना है कि राहुल गांधी अडानी के मामले में पॉलिटिकल विसल ब्लोअर के तौर पर सामने आए हैं। 2014 से लेकर अभी तक वही इकलौते ऐसे राजनीतिक शख्स हैं जो लगातार बताते रहे हैं, मुद्दा उठाते रहे हैं कि मोदी जी अपने प्रिय उद्योगपति को किस तरह से फायदा पहुँचा रहे हैं, और शायद जिस तरह से उन्होंने इस मुद्दे को पकड़ा है उसने उनको पॉलिटिकल माइलेज यानी राजनीतिक बढ़त दी है, जिसका असर दिखाई हमें संसद में साफ-साफ दिखाई दे रहा है। अभिसार, क्या है आपका पंच इस पर?
मेरे इस मुद्दे पर पंच यह है भाषा कि यह राहुल गांधी के लिए संजीवनी साबित हो सकती है, मगर यह ना भूलें कि हम एक ऐसे भारत में जी रहे हैं जहाँ सत्य के मायने अलग हैं। पोस्ट ट्रूथ इरा, विपक्ष जब सवाल उठाता है तो मीडिया उसे देशद्रोह की संज्ञा देता है, देशद्रोह बताता है। जाहिर सी बात है, राहुल गांधी ने बेबाकी से सवाल तो पूछे हैं, मगर 18 जगह उनके भाषण को एक्सपंज भी किया गया है, हटाया भी गया है। यह भी अपने आप में काफी मायने रखता है। आप बताइए उर्मिलेश जी, इस मुद्दे पर क्या है आपका पंच?
देखिए, भारत जैसे बड़े देश में कोई एक मुद्दा आम तौर पर पार्लियामेंट्री या किसी असेंबली इलेक्शन में इतना बड़ा मुद्दा नहीं बन जाता है कि उसके ऊपर हार या जीत हो जाए। कुछ एक ऐसे इलेक्शंस हुए जो बने ऐसे, लेकिन उसके लिए फिर आप देखते हैं कि Indira Gandhi की तरह, विश्वनाथ प्रताप सिंह की तरह या स्वयं नरेंद्र मोदी की तरह कोई बड़ा कैंपेनर, इस तरह का कैंपेनर नेता होना चाहिए जो जनता को बिल्कुल मोबिलाइज कर ले अपने अपने पक्ष में गलत या सही मुद्दे पर। तो वो चीज राहुल गांधी में नहीं है। वो एक संतुलित व्यक्ति हैं, वो बहुत एकेडमिक ढंग से चीजों को रखते हैं, समझदारी के साथ रखते हैं, लेकिन वो कैंपेनर अभी तक नहीं बने हैं। तो ये एक बड़ी समस्या उनके साथ है।
ये ना भूलें कि लोकसभा के अंदर राहुल गांधी ने जो अपनी बात रखी, 18 जगह उनके भाषण को एक्सपंज किया गया, हटाया गया, ये अपने आप में एक रिकॉर्ड होगा। और खासकर एक ऐसे मुद्दे पर जहाँ प्रधानमंत्री घिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। हम ये भी ना भूलें उर्मिलेश जी, मैं नहीं भूला हूँ कि जो किरदार राज्यसभा के सभापति का था, अडानी का नाम आती वो जिस तरह से खड़े हो रहे थे, ये देश के खिलाफ है, ओम बिरला साहब ने जो किरदार निभाया, यह अप्रत्याशित है। आपने सियासत को देखा है इतने सालों से, जो आपने नजारे देखे, चाहे 18 बार एक्सपंज होना हो अडानी के मुद्दे पर उनका भाषण, या फिर सभापति और लोकसभा अध्यक्ष का किरदार, ये तो अप्रत्याशित है ना।
देखिए, प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स की भूमिका पर मैं नहीं बात करूँगा, लेकिन मैं जो एक्शन हुआ, जो जो उसमें फैसले लिए गए, मैं उस पर जरूर बोलूँगा।
हम्म।
मेरा मानना है कि Parliament में जब कोई व्यक्ति बोल रहा होता है तो आज के दौर में, खासकर डिजिटल दौर में जब लाइव टेलीकास्ट हो रहा हो, ऐसे दौर में एक्सपंज करना महज एक टेक्निकल मुद्दा है।
हम्म।
टेक्निकल क्यों है कि भाई आप उस मुद्दे को रिकॉर्ड से किन्हीं कारणों से बाहर करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
वो कारण क्या हो सकते हैं? मौजूदा जो दौर है, मौजूदा जो प्रसंग है, उसमें सिर्फ यही हो सकता है कि भारत के प्रधानमंत्री को या भारत के किसी मंत्री को, सरकार को उस मुद्दे पर अपनी सफाई देने से बचाया जाए।
बिल्कुल।
पहली बात तो यह है।
हम्म हम्म।
दूसरा मुद्दा यह है कि रिसर्च स्कॉलर्स के लिए भविष्य में आप रिकॉर्ड को खत्म कर दे रहे हैं।
हम्म।
तीसरा कारण यह है कि जो पार्लियामेंट्री जो हिस्ट्री Parliament के द्वारा लिखी जाती है, समय पर तीन साल, पांच साल, दस साल, बीस साल जब भी होता है, हाँ, तो उससे उसको गायब करा दिया जाए।
हम्म। चालीस पचास साल। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन आज के दौर में अगले पांच वर्षों तक अभिसार ये जो मुद्दा है वो गूंजता रहेगा, वो हर टेली
गूंजता रहेगा। और मैं मैं ये भी कहना चाहूँगा, कहीं ना कहीं शहादत दे दी गई है राहुल गांधी के भाषण को। मगर मैं कुछ और कहना चाहता हूँ यहां भाषा, जैसे ही राहुल गांधी का भाषण होता है, आपने एक बात पर गौर किया होगा कि एनडीटीवी में अचानक जीवीके ग्रुप के संजय रेड्डी इंटरव्यू देते हैं और वो सिरे से खारिज करते हैं राहुल गांधी का वो आरोप जिसमें उन्होंने ये कहा था कि भाई दबाव डाला गया था जीवीके ग्रुप के, जिसके चलते उन्होंने मुंबई एयरपोर्ट का जिम्मा जो है सौंप दिया। मुझे शॉकिंग यहाँ यह लगा कि किसी ने क्रोनोलॉजी नहीं समझाई। ठीक है, जीवीके ग्रुप ये दावा कर रहा है कि उन्होंने ऐसा नहीं किया, मगर CBI का रेड पड़ा, 705 करोड़ का केस उन पर हुआ, ईडी का रेड पड़ा और उसके बाद उन्होंने Adani group के साथ समझौता किया। कि क्या
समझौता किया और उसके बाद उसके बाद वो दागदार से दाग रहित हो गए। ये भी देखें, एक हफ़्ते पहले
अभी एक हफ़्ते पहले, मैं एक हफ़्ते पहले CBI ने केस वापस ले लिया, सॉरी एक महीने पहले, जनवरी तेईस को।
वापस ले लिया, एक महीने, जनवरी में लिया, जनवरी में लिया जी।
हाँ हाँ हाँ।
तो मुझे लगता है कि ये देखिए अभिसार, ये अपने आप में बहुत दिलचस्प है कि अडानी जी अपने फेवर में जो बात कह रहे हैं, जिसको हम और आप तमाम लोग लगातार बोल रहे हैं कि उन पर हमला यानी भारत पर हमला है, Adani is equal to India, तकरीबन वही स्टैंड आपको संसद के भीतर दिखाई देता है भारतीय जनता पार्टी का और आ, सरकार का, प्रधानमंत्री से लेके तमाम लोग जो बोल रहे हैं वो सिर्फ़ इसी टोन में बोल रहे हैं।
हम्म। भारतीय जनता पार्टी का। हम्म।
और मोदी जी ने तो बहुत ही पर्सनल लेवल पे लिया है। उन्होंने कहा है कि मेरा जो प्रोटेक्टिव शील्ड है यानी रक्षात्मक कवच है, उस पर हमला है और वो बहुत मज़बूत है।
हम्म।
मुझे लगता है कि बुनियादी चीज जो हो सकती थी, क्या मांग रहे हैं कि आप एक जाँच कर दीजिए, जो रिपोर्ट आई है उस पर आप इंकार कर दीजिए या उसे स्वीकार कर लीजिए और उस पर एक जाँच होनी चाहिए। क्योंकि मैं मेरा कहना है कि इस पे इस पे हाँ मैं इस पे कह रही हूँ, इसीलिए मैं उर्मिलेश जी ने जो अपने पंच में कहा, मैं बताना चाहूँगी कि 2014 का चुनाव 2G scam पर लड़ा गया था, एक भ्रष्टाचार का मामला था।
जेपीसी की जाँच होनी चाहिए, 2G पर, 2G पर जेपीसी की जाँच हुई है। हम्म।
वहाँ तो भ्रष्टाचार दूसरे ढंग का था, लेकिन यहाँ पर तो जो भ्रष्टाचार का मामला सामने आया है वो इस तरह का जिसमें मेरा और आपका, हम सब लोग जो बैठे हैं, जो लोग देख रहे हैं, उन सबका पैसा लगा हुआ है।
हम्म।
ये सवाल सिर्फ़ एक सरकार का, सिर्फ़ एक बैंक का नहीं है, हम सबका पैसा एलआईसी में है, हम सबका पैसा एसबीआई में है।
हम्म। ठीक है, ठीक है।
ये सारी चीजें वो हैं जिसमें देश का पैसा है और देश ने कर्जा दिया है, आम इंसान से जुड़ा मुद्दा है।
हम्म। और आम इंसान से जुड़ा हुआ मुद्दा है। ठीक है भाषा, मैं आपसे जानना चाहता हूँ जेपीसी वाली बात। हमने देखा है कि देखिए एक अरसे से जेपीसी जाँच होती रही है, अब उसका कोई निष्कर्ष ना निकला हो उर्मिलेश जी, वो एक अलग मुद्दा है। टू जी को लेकर जेपीसी की जाँच हुई, आपको याद होगा बीजेपी ने कितना उस पर शोर किया था। इस मुद्दे पर जब आपके सामने मुंह बाहे कई मुद्दे हैं जिन्हें संबोधित किए जाने की जरूरत है, जेपीसी की जाँच से कतराना बहुत कुछ कहता है।
बिल्कुल, और देखिए इस मुद्दे पर आने से पहले मैं एक लाइन बस अपनी बात कह दूँ कि देखिए मैं तो मैं JP I mean two G का मामला जो है वो इसलिए बड़ा मुद्दा बन गया देश का 2014 में क्योंकि मोदी जैसा कैंपेनर था। मैं तो पहली पहले ही कह रहा हूँ कि Indira Gandhi या बीपी सिंह या मोदी, ये तीन हाल के दौर में ऐसी शख्सियतें हैं जो कैंपेन जब करते हैं तो वाकई वो माहौल बना देते हैं।
हम्म। हम्म।
वो वो, वो मुद्दा गलत हो या सही, वो अलग कहानी है।
हम्म।
राहुल जी में वो अभी दम नहीं है, वो कला नहीं है, वो कौशल नहीं है, ये बात मैं शिद्दत के साथ कहना चाहता हूँ।
हम्म।
दूसरी बात कि जो जेपीसी का जो मसला है, जेपीसी इस मुद्दे पर मेरा मानना है कि किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री में जेपीसी बनना बिल्कुल लाजमी था इस तरह के मुद्दे पर।
हम्म। हम्म।
जब पूरा का पूरा अपोजिशन जो है इस पर आंदोलित है, संपूर्ण अपोजिशन सरकार को छोड़कर, माफ कीजिएगा, सारे अपोजिशन, ए, आम आदमी पार्टी Congress से डिफर करती है, शिवसेना का दूसरा फैक्शन, तीसरा फैक्शन, I mean और भी पॉलिटिकल पार्टीज है डिफर करती हैं Congress से, इस मुद्दे पर सारे एक थे।
ठीक है। हम्म।
ऐसे में मैं समझता हूं कि जेपीसी बनना चाहिए था,
आपने दो, एक ने आपने अभी अपने बातें में दो चीजें कही। पहले आपने कहा कि राहुल गांधी में दमखम नहीं है।
उस तरह का कैंपेनर
नहीं
नहीं, मैं आप, नहीं, एक
बनने का,
लेकिन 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 जी
मिनट, एक मिनट, भाषा, भाषा, भाषा,
कैंपेनर बनने का
जी जी।
भाषा, मैं आप ही पे, आप ही पे आ रहा हूं। देखिए, उर्मिलेश जी से मैं कुछ हद तक इसलिए इत्तेफाक नहीं रखूंगा और उर्मिलेश जी इसका जवाब भी देंगे आगे, मगर मैं आप पे आना चाहूंगा यहां पर। आप जो कह रहे हैं कि मोदी जी ने जो माहौल बना दिया, मगर हम ये ना भूलें, मोदी जी के पक्ष में माहौल उद्योगपति हो या मीडिया हो, 2012-13 और फिर अन्ना आंदोलन, ये बनाया जा रहा था।
जी।
ये जो विपक्ष है वो बयार के खिलाफ बह रहा है। राहुल गांधी के खिलाफ 2009-10 से उन्हें पप्पू बनाने का एक प्रयास बन रहा था। तो ये जो तुलना है ये बेमानी नहीं है,
वो भी कैंपेन, नो नो नो,
नहीं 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 और
ये बेमानी नहीं है।
वो भी एक कैंपेन था, वो भी एक
नहीं नहीं और और दूसरी बात मुझे नहीं नहीं नहीं
हाँ,
कैंपेन था।
उर्मिलेश जी मुझे मुझे जो लगता है कि यहाँ पर हम ये भूल जा रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है।
हाँ, नहीं, नहीं, हाँ,
और दूसरी बात जो झूठ को कैंपेन बनाने का काम है यहाँ पर कैंपेन देखिए इसीलिए मैंने कहा कि अडानी वाले पूरे मसले पे इकलौते विसल ब्लोअर राहुल गांधी क्योंकि हमने अभी तक इतिहास में और Congress के इतिहास में भी
हाँ, हम्म, हम्म, हम्म,
पत्रकारों ने बहुत अच्छी रिपोर्ट्स लिखी हैं
ये नहीं ये नहीं देखा।
हाँ,
यार इस मुद्दे पर,
नहीं नहीं मैंने नहीं नहीं
हाँ,
पत्रकारों ने बहुत अच्छी रिपोर्ट लिखी है।
पॉलिटिकल मैंने कहा पॉलिटिकल विसल ब्लोअर मैं कह रही हूँ उर्मिलेश जी मेरे शब्दों पे आप ध्यान दीजिए।
हम्म, हम्म, हाँ,
मैंने और बात नहीं की मैंने कहा कि पॉलिटिकल विसल ब्लोअर जो खुद कर खुलकर बोल रहे हैं कि ये सूट बूट की सरकार है अंबानी अडानी के बारे में पहले दिन से वो जो बोल रहे हैं मुझे लगता है कि ये एक कैंपेन का हिस्सा है।
हम्म, हाँ।
भारत जोड़ो यात्रा जो 150 दिन चली अगर उसमें तमाम जगहों पे आप उनके भाषण उठा के देखें वो बोल रहे हैं कि अडानी लूट रहे हैं उन्हीं बातों को कह रहे हैं जो बातें हमारे पास हिंडनबर्ग रिपोर्ट में सामने आई हैं।
तो ऐसे में, ऐसे में उर्मिलेश जी क्या, हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है,
तो ये मुझे लगता है ये भी एक साहस की बात है कि आप आप पॉलिटिकल पार्टी होते हुए भी ऐसी
जन
ठीक है,
पॉलिटिकल पार्टी होते हुए जो आप नियो लिबरल पूरी इकोनॉमी लेकर आई है Congress वहाँ पर आप सीधे सीधे कॉरपोरेट का नाम लेकर भिड़ रहे हैं ये अभी तक अप्रत्याशित Congress के इतिहास में रहा।
ठीक है, हाँ, नहीं, मगर, मगर ऐसा है उर्मिलेश जी, हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं जहां विपक्ष को क्रिमिनलाइज किया जा रहा है।
एग्जैक्टली
आपने देखा नहीं मीडिया किस तरह का प्रोपेगेंडा चला रहा था, और ये खैर इस कार्यक्रम में हमारा तीसरा पहलू होगा, उसकी हम अलग से चर्चा करेंगे। तो आप ऐसे में जब ये तुलना करते हैं, अब आज मुझे एक बात बताइए, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में बाकायदा फर्जी शेल कंपनियों की बात की जा रही है, उद्योगपति गौतम अडानी के भाई विनोद अडानी पर सवाल किए जा रहे हैं, और जैसे कि आप जानते हैं राहुल गांधी ने यह भी आरोप लगाया कि भाई डिफेंस के क्षेत्र में जो है उन्हें अहम जिम्मेदारियां दी गई।
कई क्षेत्रों में आपका तजुर्बा नहीं था, फिर भी आपको ज़िम्मेदारी दी गई। ये सवाल हैं, ये अफवाह नहीं है, ये डेफेमेटरी नहीं है, ये 353 के खिलाफ भी मुद्दा नहीं है।
आपसे मैं सौ फ़ीसदी सहमत हूँ कि ये बहुत बड़ा मुद्दा है और काश की इस देश की जनता इस मुद्दे पर इतनी आंदोलित हो जाती जितनी Congress पार्टी नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन अगर इस देश की जनता, खासकर उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और और राजस्थान, अगर यहाँ की जनता अज्ञान के आनंद लोक में ही मजा लेती है, काफी बड़ा हिस्सा जनता का, मैं सारी जनता को नहीं कह रहा हूँ, हाँ काफी बड़ा हिस्सा मैं कह रहा हूँ।
हम्म बिल्कुल। नहीं, काफ़ी बड़ा, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा आपने।
तो ऐसे में कोई अचानक बाबा चला आता है बागेश्वर, कोई चला जाता है, आई मीन इससे पूरा एक एक अंधड़ बहा दिया जाता है कि सारे जनता के वास्तविक सवाल जो है गायब हो जाएँ, और उसमें भारतीय जनता पार्टी को महारत हासिल है, संघ परिवार को महारत हासिल है।
बिल्कुल।
तो इस परिदृश्य को देखकर मैं ये कह रहा हूँ कि आज की तारीख में राजनीतिक मैदान में विपक्ष की तरफ से हिंदी क्षेत्र में एक बड़े कैंपेनर की जरूरत है, मिसेज इंदिरा गांधी की तरह, चौधरी चरण सिंह की तरह, या इवन इवन बीपी सिंह की तरह विपक्ष के पास, तब कुछ बात बनेगी।
ठीक है। चलिए चलिए। मेरे ख्याल से जो, मेरे ख्याल से जो, ठीक है। मेरे ख्याल से सुनिए
जी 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 जी
राहुल जी में वो चीज अभी नहीं है, मैं बार बार ये कह रहा हूँ।
भाषा भाषा, जो बात उर्मिलेश जी कह रहे हैं, ठीक है, मैं उस, उसमें एक चीज़ और जोड़ना चाहता हूँ। आप देख रहे हैं अभी 2024 की तरफ़ हम बढ़ रहे हैं जनवरी में राम मंदिर का जो है के पार्ट खुल जाएँगे। इससे पहले आप देख रहे हैं कि किस तरह से रामदेव जैसे लोग मुस्लिम विरोधी बयान दे रहे हैं।
या।
बागेश्वर धाम के जो वो धीरेन्द्र शास्त्री हैं, वो हिंदू राष्ट्र की बात कर रहे हैं।
जी।
अभी आपने जंतर मंतर में देखा था किस तरह की भड़काऊ बयानबाजी चल रही थी। तो एक तरफ़ विपक्ष के सामने यह चुनौती है कि वो ये मुद्दे उठाना चाहती है, मगर देश की जनता को ब्रेन वॉश किया जा रहा है एक बार फिर उसी धर्मांधता के चलते, उसी जहरीली बयानबाजी के चलते।
पूरी गैर कानूनी
तो ये दोहरी चुनौती है।
जी, इसीलिए मैं मुझे इसीलिए इसीलिए मुझे लगता है कि जब उर्मिलेश जी Indira Gandhi, वीपी सिंह से तुलना करते हैं आज के दौर की, तो आज के दौर में जो हिंदू फासिस्ट स्टेट का पूरा का पूरा खतरा है, जिस तरह से उसने सारे इंस्टीट्यूशंस पे कब्जा किया है, उसका खतरा हम माइनस करके अगर हम लीडर्स देखते हैं, क्योंकि अभी जो गिवन सरकमस्टांस है, जो स्थितियाँ हैं, उन्हीं में विपक्ष को काम करना।
हम्म हम्म ठीक है।
और आप ये ना भूलें उर्मिले अभिसार और उर्मिलेश जी, आपने भी वो पिक्चर्स देखी होंगी जो Uttarakhand देहरादून से आई हैं, जिस तरह से छात्रों पर बरबी बर्बर lathi charge हुआ है, कोई और और उसने उन छात्रों की बातें आप सुनिए, उन्होंने कहा है कि सीधे सीधे कहा है कि इसके लिए हम भाजपा को नहीं लाए, हमने भाजपा को वोट दिया था।
हम्म कोई चर्चा नहीं कर रहा उसकी।
ये जो बुनियादी मुद्दे हैं, इनको आप जितना भी दबाएँगे धर्मांधता तक, लेकिन अंकिता भंडारी का मामला हो, बेरोजगारी का मसला हो, ये मसले जमीन से उठ रहे हैं, जिनको दबाने के लिए तमाम साजिशें हैं, लेकिन उसके बीच अडानी जी का मुद्दा सामने आया है, इंटरनेशनल फलक पे गया है, और संसद में जो डिबेट है, डिबेट का जो स्तर है, उसने उन मुद्दों को कम से कम, उर्मिले जी ने जो कहा है कि सोशल मीडिया पर जो लाइव टेलीकास्ट है, आप डिलीट कर दीजिए, एक्सपेंस कर दीजिए, लेकिन वो तथ्य दर्ज हो गया है भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में।
ठीक है। चलिए। हम्म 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 चलिए। ठीक है, भाषा और उर्मिलेश, अब मैं रुख करना चाहूँगा अपने दूसरे विषय की तरफ़।
आज हम चर्चा कर रहे हैं गौतम अडानी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रिश्तों को जिस तरह से विपक्ष ने लोकसभा और राज्यसभा में टारगेट किया। अभी हमने चर्चा की थी राहुल और गौतम अडानी। अब हम बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गौतम अडानी की। उन्होंने अपने भाषण में, चाहे लोकसभा हो राज्यसभा, इसका जिक्र बिल्कुल नहीं किया। अलबत्ता उन्होंने कहा, एक अकेला सब पर भारी। अब मैं आपको दिखलाना चाहता हूं ये तमाम चीजें जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। देखिए साहब, ये देखिए, तमाम न्यूज़पेपर्स में सिर्फ और सिर्फ मोदी जी, एक अकेला। हम्म, फिर देखिए साहब, अखबारों में देखिए, सिर्फ मोदी, हर तरफ मोदी, मोदी और मोदी, एक अकेला। अब एक अकेला कैसे भारी नहीं होगा? अब देखिए साहब, न्यूज चैनल्स किस तरह के कार्यक्रम करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पक्ष में। जादूगर, मोदी मैजिक, मोदी है तो मुमकिन है। क्या मोदी जिताएँगे वर्ल्ड कप? मोदी का मैजिक, इंडिया के पापा, इंडिया के पापा। 2024 में मोदी नहीं तो कौन बे, कौन बे। आगे देखिए, चाँद पर होगा मोदी मोदी। अरे आप भूल जाइए, भारत के अंदर चाँद पर भी मोदी मोदी करवा रहा है मीडिया। क्या है इस मुद्दे का पंच? उर्मिलेश जी, आपसे शुरुआत करते हैं।
अभिसार, मैं समझता हूँ कि इस मुद्दे पर आ, आ, क्यों ये खामोशी रही, क्यों Parliament में इस पर नहीं इस तरह की स्थितियाँ पैदा करने दी गईं, पहले ही एक्सपंज करके बचा लिया गया सरकार को, जो स्थितियाँ थीं उसमें, उसका तो मतलब यही है कि मोदी जी को वाकई या उनकी सरकार को यही डर लग रहा था कि वो जवाब देंगे तो क्या देंगे। तो कुल मिलाकर हमें तो यही लगता है कि मोदी जी स्वयं को बचा रहे थे, इसके अलावा कोई और तरीका और कोई और कोई इसकी व्याख्या नहीं हो सकती है, क्योंकि इस मुद्दे पर सरकार चारों तरफ से घिर गई थी।
भाषा, आप बताइए क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए, मामला बहुत साफ है और जिसको मुझे लगता है कि प्रधानमंत्री जी ने खुद साफ किया, बहुत क्लियर कर दिया कि Adani ji is equal to Modi ji हैं, यानी अडानी जी पर हमला मोदी जी पर हमला है। और यह जो सेल्फ डिफेंस में रक्षात्मक ढंग से अपने को बचाने के लिए उन्होंने खेला, उनका एक एक शब्द इस बात की गवाही दे रहा है कि मोदी जी और अडानी जी अनसेपरेबल हैं, यानी उनको अलग-अलग करके राजनीतिक तौर पर, आर्थिक तौर पर और सामाजिक तौर पर देखा ही नहीं जा सकता है। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर मेरा पंच यह है भाषा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो दो दिन भाषण दिया, यकीनन उस भाषण का एक पहलू था कि उन्होंने Congress पर जोरदार हमला बोला, Congress के इतिहास की बात की, तमाम चीजें की, और प्रधानमंत्री के इस भाषण को सिर्फ व्हाट्सएप के जरिए कम से कम 17 से 18 करोड़ लोगों तक पहुँचाया जा चुका है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं इसका क्या असर होगा। मगर मोदी जी की बौखलाहट, खासकर जब राज्यसभा में मोदी अडानी भाई भाई के नारे के लग रहे थे, वो बौखलाहट साफ तौर पर देखी जा सकती है। चलिए, शुरुआत हम यहाँ पर करना चाहेंगे भाषा, मैं प्रधानमंत्री के भाषण का ज़िक्र करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि गांधी परिवार को नेहरू से इतनी क्या शर्म है, वो अपना सरनेम नेहरू क्यों नहीं कर देते हैं? गांधी गांधी क्यों कहलाते हैं? मैं ये समझ नहीं पा रहा हूँ कि देश के प्रधानमंत्री हैं आप। भाषण की एक गरिमा, एक स्तर होना चाहिए। आप नेहरू सरनेम क्यों नहीं लगाते हैं? मतलब अगर ये मान लेते हैं हम, अगर राहुल ने नेहरू, राहुल नेहरू होते, राहुल गांधी नहीं होते, तो कल भाषण में कहते कि मित्रों, अपने अपने दादा का सरनेम देने में शर्म क्यों है मित्रों?
नहीं, तब वो कहते हैं कि ये हिंदू रीति रिवाज का कितना माहौल उड़ाते हैं, क्योंकि मुझे लगता है कि मोदी जी जैसे भूल जाते हैं कि कबीर कब पैदा हुए, रैदास कब पैदा हुए, गुरु आ, हाँ तीनों एक ही काल में आ जाते हैं।
हाँ। वो तीनों एक ही काल में आ जाते हैं।
उसी तरह से शायद मुझे लगता है मोदी जी आप भूल गए कि Indira Gandhi जी ने फिरोज गांधी जी से शादी की थी और उसके बाद Indira Gandhi लगाया, तो उससे पहले का उनका नाम आप देख लीजिए, इतिहास अब आप मिटा रहे हैं, पहले वाला इतिहास है अभी सर।
हम्म। हम्म।
तो ये सारा का सारा जो ड्रामा उन्होंने रचा, क्योंकि देखिए बात हो रही है अडानी जी पर, वह जवाब दे रहे हैं नेहरू, मतलब यहाँ पर भी उनको कवच मिला नेहरू। मुझे तो बहुत मजा आया कि भाई हर चीज में वो नेहरू जी को गाली देते हैं, हर चीज में वो नेहरू जी पे हमला करते हैं, हर चीज के लिए नेहरू जी जिम्मेदार हैं।
हम्म। हम्म।
यहाँ राहुल गांधी के भाषण और देश और दुनिया में जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई है उसके लिए भी मुझे लगता है कि उनको कवच नेहरू जी ही मिले, और इसलिए अडानी पर एक शब्द बोलने के बजाय वह फिर वापस चले गए नेहरू जी के पास, क्योंकि हिंदू रीति रिवाज पूरी तरह से मुझे लगता है कि मोदी जी अपने घर में तो भूले ही हुए हैं, चाहे वो पत्नी का मसला हो या माँ का श्राद्ध का मसला हो, यहाँ पर विपक्ष पर हमला करते समय, बिलो द बेल्ट हमला करते समय वह भूल गए कि Indira Gandhi जी ने शादी किससे की थी।
हम्म। नेहरू जी ने हाँ। हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म। उर्मिलेश जी, दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने ज़िक्र Indira Gandhi का भी किया कि कितनी बार उन्होंने आर्टिकल 356 का इस्तेमाल किया, कितनी बार सरकारों को डिसमिस किया, जो एक हकीकत है उसे कोई नजरअंदाज नहीं कर सकता है। मगर नए जमाने के जो Indira Gandhi के अंदाज में जिस तरह से साम दाम दंड भेद से सरकारें गिराई जाती हैं, हाँ, सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स के ज़रिए अथाह पैसा अर्जित किया जाता है, पीएम केयर्स फंड किस कुएँ में जा रहा है कोई नहीं जानता है। और फिर यह सब दिखाई देता है जब महाराष्ट्र में विधायक जो हैं 40 के 40 एक राज्य से दूसरे राज्य में जाते हैं। तो यकीनन Indira Gandhi जी ने जो किया था धारा तीन सौ छप्पन का इस्तेमाल कर दे, वो शर्मसार है और उस इतिहास को अब नहीं दोहराया जा सकता क्योंकि बम्बई जजमेंट आए, कई चीजें आई, मगर आप जो कर रहे हैं वो भी तो एक हकीकत है।
अभिसार, आप हमारे यहाँ केवल Indira Gandhi नहीं, मैं तो कहता हूँ कि नेहरू जी के ज़माने में भी सरकारें लगातार गिराई गई।
हम्म।
ई एम एस नंबूदरीपाद की सरकार गिराई गई, उसके पहले पंजाब की सरकार गिराई गई, केरल केरल के पहले शेख अब्दुल्ला की सरकार गिराई गई कश्मीर में।
हाँ बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो भारत के लोकतंत्र का ये बड़ी विडंबनापूर्ण स्थिति रही है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म।
लेकिन जो नरेंद्र मोदी जी सारा एक्विजिशन, सारे आरोप Congress पे लगा रहे हैं, जो लंबे समय तक राज करती रही, उसके मुकाबले अगर आज उनके राज को देखिए तो यहाँ तो चुनाव में जीतता कोई है, सरकार किसी और की बन जाती है।
किस बिल्कुल।
<laughs> तो राष्ट्रपति शासन लगाने की ज़रूरत क्या है?
अच्छा ऐसा कभी नहीं हुआ ना?
कभी नहीं कभी नहीं
आप आप मुझसे और भाषा से तो बहुत पहले से पत्रकारिता कर रहे हैं इतिहास को भी देखा है।
कभी नहीं कभी नहीं। और और ये तो मोडस ऑपरेंडी बदल गया है। देखिए, ऐसा है ना कि तरीके बदल गए हैं।
हाँ।
उन्होंने कहा, भाई, राष्ट्रपति शासन के लिए तो Congress सरकारें जिम्मेदार रही हैं और वो बदनाम है, चलो हम कोई और रास्ता अख्तियार कर लेते हैं। ये बड़ा ये बड़ा ही एक एक सडल किस्म का गेम है कि भाई हम वो काम ही नहीं करेंगे जो Congress ने किया, हम उससे अलग काम करेंगे और हम सरकार ही अपनी बन, बना लेंगे तुरंत।
हाँ।
आप जीतते रहो। मध्य प्रदेश में क्या हुआ? आपके स्टेट में सोचिए, कमलनाथ मुख्यमंत्री थे, इधर ज्योतिरादित्य सिंधिया को गेम हो गया, सरकार बन गई, आज सरकार चल रही।
हम्म। बिल्कुल। हाँ। हर जगह।
अच्छा,
और कह रहे राजस्थान से भी पहले अभी गेम हो सकता है इस तरह की सुगबुगाहट है।
अगर बहुत, मेरा ये कहना है, अगर बहुत नैतिक मानदंड आपका था सियासत में तो आपको कहना चाहिए था कि नहीं, हम सरकार ऐसी नहीं बनाएँगे, हम फिर चुनाव कराएँगे, हम मध्यावधि चुनाव में जाएँगे।
हम्म। अच्छा
वो आपने नहीं किया।
लेकिन लेकिन हाँ।
भाषा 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 प्रधानमंत्री के उस भाषण का उस पहलू का हमें ज़िक्र करना है और इस पर मैं आप दोनों की प्रतिक्रिया लेना चाहूँगा।
आप
एक अकेला सब पर भारी। मैं आप दोनों से जानना चाहूँगा एक एक करके क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2024 का नैरेटिव सेट कर रहे हैं कि देखिए मैं एक अकेला हूँ मैं अकेला मुकाबला कर रहा हूँ इन तमाम लोगों से। बड़ा प्रश्न है और मैं चाहूँगा क्या आपको लगता है कि यह जो नैरेटिव है वो प्रधानमंत्री मोदी के पक्ष में जाऊँगा मैं अकेला और सबसे लड़ रहा हूँ?
जी, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ से उन्होंने 2014 का भी अगर आप देखिए पूरा का पूरा प्रचार 19 का प्रचार यहीं से शुरू किया और इसमें एक शब्द उन्होंने और जोड़ा कि जितना कीचड़ फेंका जाता है कमल उतना ज़्यादा खिलता है। ये भी वो भाषण में दे रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है कि एक बार फिर वो विक्टिमहुड कार्ड की चारों तरफ़ से घेर लिया गया है, शेर जी ट्वेंटी का हर जगह जगमगा ही रहा है।
बिल्कुल।
तो ये कोशिश हो रही है कि विपक्ष ने उनको घेर लिया है, वह अकेले लड़ रहे हैं और अकेले लड़ते हुए सबसे ज़्यादा घिरे हुए हैं ताकि सहानुभूति मिले। मुझे लगता है दूसरी बात जो बहुत ज़रूरी है कि उन्होंने ये भी साबित कर दिया अपने इस भाषण से कि अडानी के मसले पे वो अकेले घिरे हुए हैं। अगर आप देखिए तो विपक्ष ने सिर्फ़ और सिर्फ़ हर जगह घिर गए मोदी, गिर गए मोदी, इस तरह का नज़ारा 2014 के बाद पहली बार देश की संसद में देखने को मिला कि मोदी जी खड़े हुए हैं, सीधे निशाना, और जो लड़ाई वो बनाना चाह रहे हैं दरअसल लड़ाई वही बन रही है।
हम्म। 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 हाँ।
और इसमें उनकी कोशिश है, क्योंकि अभी तक ये आजमाया हुआ नुस्खा नुस्खा है, ये पूरा का पूरा आजमाया हुआ तौर तरीका है कि मोदी जी खुद को एक विक्टिम के तौर पे पेश करके ये बताते हैं कि वो अकेले लड़ रहे हैं।
ठीक है। यानी कि यानी कि भाषा दो चीज़ें यहाँ पर मैं आ रहा हूँ।
जी।
दो चीज़ें हैं विक्टिमहुड और राष्ट्रवाद का तड़का कि देखो साहब हम जी ट्वेंटी के अध्यक्ष बन गए इस पर भी कुछ लोगों को चिंता हो रही है। हम विश्व गुरु बन गए। इंडोनेशिया था इससे पहले क्या वो विश्व गुरु बन गया?
देखिए, ऐसा है कि ये तो लोगों के अंदर आप एक बात कह के और कंफ्यूजन क्रिएट कर दें। अरे भाई जी ट्वेंटी की सदारत जो है न जाने कितने देश कर चुके हैं और आपसे बहुत कमज़ोर देश कर चुके हैं।
हम्म बिल्कुल। हम्म
आप तो फिर भी इतने इतनी बड़ी आबादी वाले देश हैं।
हम्म हम्म
लेकिन ये खैर मुद्दा नहीं है। लेकिन मुझे एक नई चीज़ इसमें दिखाई दे रही है, वो RSS के लिए बड़ी चिंताजनक है।
हम्म
RSS अब तक कहता था कि हमारे यहाँ जो भी होता है संगठन शक्ति, संगठन सब कुछ है, व्यक्ति केवल मुखौटा है।
हम्म हम्म
आपको याद होगा अटल बिहारी वाजपेयी को मुखौटा कहा गया था और बहुत ही एक थियोरिटिशियन ने कहा था RSS के गोविंदाचार्य।
हम्म बिल्कुल। हाँ हाँ
लेकिन मोदी जी खुलेआम RSS की पूरी की पूरी फिलॉसफी और आइडियोलॉजी को रिजेक्ट कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैं मैं मैं, नो RSS, नो ऑर्गेनाइजेशन। तो जो politics सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन में यकीन करती थी वो ऑर्गेनाइजेशन को निगेट कर रही है। ये अजीब एक विरोधाभास है। और दूसरी बात कि मोदी जी देखिए, एक प्रधानमंत्री के तौर पे जब Parliament में बोलते हैं अभिसार, तो जो एक प्रधानमंत्री पद की जो गरिमा होती है, थोड़ी देर तक थोड़ी देर के लिए उनको भूल जाना चाहिए कि वो एक अच्छे कैंपेनर हैं, चाहे मुद्दा गलत हो या सही हो, वो एक कैंपेन कर लेते हैं।
हम्म हम्म ठीक है। हम्म
वो Parliament के अंदर प्रधानमंत्री के पद पर बोलते हुए भी बिल्कुल कैंपेनर नजर आए, खासकर इस बार।
ठीक है।
और ये जो थी, जो वीरता प्रदर्शन दिखाई दे रहा था ना उनके बयानों में, हाँ, वो वो वीरता प्रदर्शन नहीं था, वो बौखलाहट का प्रदर्शन था।
हाँ वीर रस जो था पूरा। हाँ बिल्कुल बौखलाहट।
और मैं समझता हूं कि प्रधानमंत्री जी के लिए जो गंभीरता दिखाई देनी चाहिए थी वो नहीं थी।
ठीक है ठीक है, मैं अब हम रुख करेंगे अपने तीसरे मुद्दे का। अब ये तमाम मुद्दे मीडिया को उठाने चाहिए थे। आप ये ना भूलें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जब भाषण शुरू होने वाला था लोकसभा से पहले, पूरे मीडिया ने उसकी तैयारी कर दी थी कि मुंह तोड़ जवाब देने वाले हैं। तो तीसरा पहलू है मीडिया और गौतम अडानी का। क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच, बताइए उर्मिलेश जी।
देखिए, मीडिया कहना छोड़ देना चाहिए, जिस मीडिया को आप मीडिया कह रहे हैं। मैं बहुत पहले राज्यसभा टीवी पर और उसके बाद the wire पर मीडिया पर एक प्रोग्राम करता था, लेकिन मैंने बाद में मीडिया पर प्रोग्राम करना छोड़ दिया क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया को मीडिया कहना बहुत मेरे लिए आई मीन उचित नहीं लग रहा था।
हम्म हम्म
तो ये दरअसल मीडिया जिसको आप कह रहे हैं वो भी एक टूल किट है। आज की तारीख में ये जितने चैनल हैं, जितने और प्लेटफॉर्म दिखाई दे रहे हैं मेन स्ट्रीम के नाम पर, उसमें कुछ अपवादों को छोड़कर ये टूल किट की तरह काम कर रहे हैं सत्ता के लिए, सत्ता संरचना के लिए।
भाषा, आप बताइए क्या है इस मुद्दे पर आपका पंच?
देखिए अभिसार, बहुत साफ है कि सबके पास पहले से पहुंच जाता है कि उनको क्या आज ट्वीट करना है। और मैं चाहूंगी कि दर्शक देखें कि ये जो पूरा का पूरा स्क्रीनशॉट है जिसमें 10 से 20, 25 के करीब तमाम पत्रकार जो अलग-अलग चैनल में हैं, एएनआई जैसी एजेंसी है, वो एक ही स्क्रीनशॉट ट्वीट करती है और यह बताने की कोशिश करती है कि मोदी जी ने आज किस तरह की जैकेट पहनी है, किस तरह से प्लास्टिक से ये रिसाइकिल जैकेट है। और एक ही समय है ग्यारह बज के बावन मिनट से लेकर ग्यारह बज के छप्पन मिनट तक ये सारा का सारा आता है।
यानी मामला बिल्कुल साफ है, मोदी जी पर जब हमला होता है तो उनके बचाव के लिए बीजेपी का आईटी सेल बाद में आता है, लेकिन मीडिया के तमाम चेहरे सबसे पहले मैदान में उतरते हैं। अभिसार, क्या है इस पे आपका पंच?
इस मुद्दे पर पंच के लिए मैं सिर्फ एक मिसाल देना चाहूंगा। Congress के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे मीडिया की दयनीय स्थिति पर भाषण देते हैं, कहते हैं कि देखिए जो सच्चे पत्रकार हैं उन्हें जेल में डाला जा रहा है, उन पर दबाव डाला जा रहा है और पत्रकारिता खरीदी जा रही है। अचानक पापा की एक परी सामने आती है और खड़गे जी को चुनौती देने लगती हैं कि आपको मैं चुनौती देती हूं, आप साबित कीजिए। अरे मोहतरमा, आप वो हैं जो मोदी जी से इंटरव्यू करते हुए कहती हैं कि आप कौन सा टॉनिक पीते हैं। तो वहीं पर हकीकत है, मीडिया की यही हकीकत है। आ, वाकई शर्मनाक था पूरा मीडिया का किरदार, मगर मैं इसे और भी गंभीरता से लेना चाहूंगा यहां पर भाषा। आ, जब मैसिव प्रचार तंत्र पूरी तरह से विपक्ष का मजाक उड़ा रहा हो, उसे देशद्रोह की संज्ञा भी दे रहा हो, और जैसे आपने कहा पूरा टूलकिट तैयार था, प्रधानमंत्री मोदी क्या पहनने वाले थे, he was as if they were building him up to the big occasion.
जी,
आप पूरी प्लानिंग देखिए, बिल्डअप कर रहे थे किसके जरिए, उनके जैकेट के जरिए।
जैकेट के जरिए।
फिर तमाम शोज चलाए जा रहे थे कि मीडिया आज मोदी मुंह तोड़ जवाब देंगे, और फिर शाम को जिस तरह के कार्यक्रम हुए, पूरी जो आप देखिए, पूरी प्लानिंग देखिए, पूरा टूलकिट देखिए, आ, मुझे तो बहुत दया आती है अपने विपक्ष पर।
मतलब मुझे तो ये लगता है कि वाकई मोदी जी को आईटी सेल की क्या जरूरत है। वो जो माननीय अमित मालवीय जी बैठे हैं, उनका काम तो इससे अच्छे ढंग से ही तमाम मीडिया घराने कर रहे हैं, क्योंकि ये तो सुबह से ही चालू हो जाते हैं।
नहीं नहीं, वैसे मैं आपसे पूछूं, ये जो मीडिया कर रहा है, ये हो ये भी तो आई, आईटी सेल है, नहीं, दोनों में कोई फर्क नहीं है।
और नहीं, मैं वही कह रही हूँ ना, अरे नाम तो थोड़ा नाम नहीं नहीं मैं कह रही हूँ नाम तो अलग अलग है ना अभी सर, नाम कम से कम अलग अलग है।
हाँ।
और इनकी रीच, मैं इसलिए इनको मीडिया कहती हूँ क्योंकि इनकी रीच हमारे आपके बोलने से ज्यादा है।
हाँ।
तमाम रेलवे स्टेशन से लेके एयरपोर्ट तक यही दिखाए जाते हैं, घरों तक यही पहुंचते हैं।
हाँ।
इसलिए जो यहां पर है ना सॉफ्टवेयर चेंज जो वो लोग करना चाहते हैं वो दरअसल करते हैं, एजेंडा सेट कर देते हैं। अब आप देखिए कि इतना बड़ा खुलासा जो अंतर्राष्ट्रीय मंच पे हुआ, जो हम तथ्यों से बात कर रहे हैं, और ये तथ्य ऐसे वैसे नहीं हैं जो आपने तथ्य पढ़े।
हम्म। हम्म।
श्रीलंका में जिस तरह से विंड पावर दी गई, ये किसने बोला?
हम्म।
ये वहां के राष्ट्रपति Rajapaksa ने पब्लिक में बोला कि मोदी जी ने दबाव डाला, जिसके बारे में बात है।
हम्म। हम्म।
ऑस्ट्रेलिया में अडानी जी के खिलाफ प्रोटेस्ट चल रहा है कि वहां पर हमारे आपके बैंक एसबीआई से एक करोड़ डॉलर से अधिक का लोन दिया गया। ये सारे तथ्य हैं जो पब्लिक डोमेन में हैं, ये हम आप इन्वेस्टिगेट नहीं कर रहे हैं।
ठीक है। हम्म।
इन पर बात करने के बजाय, अब सवाल है इन पे नहीं बात करेंगे तो आप जिनको पापा की परियां कहते हैं वो सुबह से शाम तक क्या चलाएँगी?
हम्म। हम्म।
तो उनके लिए एक टूल किट तैयार है कि मोदी जी इस तरह से दहाड़ेंगे।
हाँ। हाँ।
मोदी जी जब दहाड़ते हैं तो देखिए शेर भी चलता है, जी ट्वेंटी का शेर आ जाता है स्क्रीन पर।
हाँ।
मैं तो देख के दंग हो गई थी कि ये दोनों का कंपैरिजन क्या है।
ठीक है।
और उसी के बाद आपको दिखाई देगा, जैसे लगता है मोदी जी का भाषण पहले से इनको पता था कि मैं अकेला सब पे भारी, शेर पहले से चल रहा है, मैं अकेला सब पे भारी।
हम्म। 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 उर्मिलेश जी, पूरे जो गौतम अडानी सागा है, इस पर जो तमाम एक्सपोजे हैं, चलिए हिंडनबर्ग रिपोर्ट आई, अब जो तमाम इस पर खबरें आ रही हैं, Financial Time, Washington Post, Reuters, Bloomberg, इन तमाम एजेंसीज और अंतर्राष्ट्रीय अखबारों या एजेंसीज के जरिए सामने उभर कर आ रही हैं। और भारत के अंदर भी जो इस मुद्दे पर फैक्ट्स पर कार्यक्रम कर रहे हैं वो सिर्फ डिजिटल पत्रकार कर रहे हैं, मुख्यधारा का मीडिया पूरी तरह से गायब है। जबकि आप उस देश में हैं, हमने देखा था टू जी केस में उस वक्त के मीडिया का क्या किरदार था। हमने ये भी देखा था कि अन्ना आंदोलन के साथ कदम से कदम मिलाकर उस वक्त का मीडिया चला था और यह कह रहा था कि भाई अब बहुत हुआ भ्रष्टाचार, और आखिरकार वही जो प्रोपेगेंडा है वो भारतीय जनता पार्टी के चुनावी नारों का हिस्सा बना। आज की तारीख में कोई भी मीडिया हाउस नहीं है जो इस मुद्दे पर एक तार्किक तर्क से जुड़ा हुआ कोई भी रिपोर्टाज करे।
ये दुर्भाग्य है। और देखिए हमेशा ऐसा रहा है आमतौर पे, थोड़ा अलग अलग कलर हैं, अलग अलग शेड्स हैं, अलग अलग दौर है, अलग अलग दौर की अलग अलग कहानी है, लेकिन आमतौर पे जो देश का मेन स्ट्रीम मीडिया रहा है बड़े इश्यूज़ पर अभिसार वो हमेशा सत्ता की शक्तियों का साथ देता रहा है और राइट विंग का साथ देता रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप देखिए पहले भी आप बैंकों का नेशनलाइजेशन देख लीजिए, प्रिवी पर्स का मामला देख लीजिए, कोयले के नेशनलाइजेशन का प्रश्न देख लीजिए, अनेक ऐसे मुद्दे हैं।
हम्म। हम्म।
आज के दौर में वो ज़्यादा एग्रेसिवली, क्योंकि उसने अपना कैरेक्टर चेंज कर दिया है, अब वो मीडिया नहीं रह गया है, अब वो सत्ता का समर्थक भी नहीं रह गया है, वो सत्ता की संरचना बन गया है।
हम्म। हम्म।
वो जैसे पहले क्या था कि सत्ता से अलग उसका एक अस्तित्व था, वो सत्ता को सपोर्ट करता था, एडिटर्स हुआ करते थे, एडिटर्स अब है नहीं, संस्थाएँ खत्म हो चुकी हैं एडिटर की, और ऐसी स्थिति में सिर्फ मालिक है, मालिक का बैठाया हुआ बंदा, जिसको आप कुछ भी कह लीजिए, सीईओ कह लीजिए, एफओ कह लीजिए, जो भी नाम दे लीजिए, ये सभी लोग एक किरदार हैं, एक एक कर्मचारी हैं, और ये लोग बेसिकली जो आप कह रहे हैं ना कि IT cell, तो उसी तरह से ये प्रचार के लिए काम करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
भारत के मीडिया में अगर कुछ भी बचा हुआ है तो वो न्यूज़पेपर्स हैं। अभी भी अंग्रेजी में कुछ एक न्यूज़पेपर्स हैं जो ये एहसास दिलाते हैं कि मीडिया बचा रहेगा, शायद अंतिम समय तक बचा रहेगा।
हम्म। हम्म।
और उसके उसमें अभी भी आवाज़ें आ रही हैं, छन छन के आती हैं, दब दब के आती हैं, लेकिन आ जाती हैं। अब आप देखिए इस बार भी ये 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 जो अडानी साहब पे अडानी साहब के मुद्दे पर भी कुछ एक ऐसे अंग्रेजी अखबार हैं जिन्होंने कुछ तो छापा है, चाहे जितना भी बच बच के छापा, लेकिन उन्होंने छापा।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमें नहीं बोलना चाहिए कि अंग्रेजी की बहुत मशहूर पत्रिका जो बम्बई से छपती है, मुंबई से पी डब्ल्यू एक ज़माने में उसने भी बड़े बड़े आर्टिकल छापे।
हम्म। हम्म।
अब वेबसाइटें हम बता सकते हैं, हम नाम क्या लें,
ठीक है। ठीक है।
लेकिन लेकिन देखिए मुझे
तो
ठीक है ठीक है।
एक चीज एक चीज मुझे और लगती है अभिसार, जिस समय अडानी जी का चल रहा है उस समय देखिए दो मीडिया घराने Türkiye में भी मोदी मोदी चलाते हैं, है ना?
हाँ बताइए।
मतलब जहां पे इतनी भयानक विभीषिका है भूकंप से, हाँ तुर, Türkiye में मोदी मोदी चलाते हैं और उनको शर्म नहीं आती।
जहाँ इक्कीस हज़ार लोग मारे गए हैं, भाषा इक्कीस हज़ार लोग मारे गए, वहाँ पर Türkiye में मोदी मोदी चल रहा है।
वो उसके साथ साथ जिस तरह से दिखाते हैं कि जहां वो इंडिया वाली रेस्क्यू टीम है उसके ऊपर वो मोदी जी का चेहरा भी लगा देते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि जिस शर्मनाक स्तर पर मीडिया पहुंच चुका है कि जहां विभीषिका है,
यस।
हम्म।
जहां देश, और यहां पर भी कम विभीषिका नहीं है, अडानी को लेकर जो खुलासा हुआ है, जिस तरह से आ, हमारा आपका देश का पैसा, इस अर्थव्यवस्था का पूरा का पूरा विश्वास, विश्वगुरु की बात जो हम करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मंच पर हम डाउन हुए हैं, उस पे सवाल उठा के लोकतंत्र को बचाने के बजाय यहां पर आप हर जगह मोदी जी मोदी और उनके डिफेंस में खड़े हो जाते हैं।
हम्म। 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 ठीक है। हम्म। ठीक है। उल्टा, चलिए। उल्टा उल्टा जब अंतर्राष्ट्रीय अखबार ये तमाम मुद्दों को, जैसे मैंने बताया ना कि Washington Post, Financial Times, Reuters, Bloomberg, ये लोग खबरें कर रहे हैं, तो उन्हें भी देशद्रोह बताया जा रहा है कि देखिए पूरी जो दुनिया है वो भारत के खिलाफ है और इसमें मीडिया एक किरदार निभा रहा है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया उर्मिलेश और भाषा आपका। तो इंडिया की बात में बस इतना ही। अभिसार शर्मा को दीजिए अनुमति। नमस्कार।